Harry Potter, जिसका ना तो इस दुनिया में कोई दोस्त था और ना ही कोई उसे जानता था और ना ही उसे कभी किसी ने चिट्ठी लिखी थी। लेकिन एक दिन हॉगवर्ट्स जादूगरी और तंत्र के विद्यालय से harry के नाम की चिट्ठियाँ आने लगती हैं। आखिर कौन harry को चिट्ठी लिखेगा और क्यों? harry के नाम पर आई पहली चिट्ठी को देखकर harry के अंकल आंटी भयभीत हो जाते हैं। harry कोई भी चिट्ठी ना पढ़ पाए, इसके लिए डर्सली अंकल कई उपाय करते हैं। लेकिन उसके बाद भी उल्लुओं के झुंड लगातार चिट्ठियाँ लेकर आता रहता है। क्या रहस्य छुपा है इन चिट्ठियों में और क्यों ये harry जैसे गुमनाम लड़के के लिए भेजी जा रही हैं? The Books Rainbow presents Chapter 3, Harry Potter and the Philosopher's Stone, written by J K Rowling. Harry के अंकल ने हमेशा की तरह अपना अखबार खोला। तभी उन्हें लेटर बॉक्स खुलने की आवाज़ और फिर चिट्ठियों के गिरने की आवाज़ सुनाई दी। harry, चिट्ठियाँ लाओ। harry चिट्ठियाँ लाने चला गया। फर्श पर तीन चिट्ठियाँ पड़ी थी। डर्सली अंकल की बहन मार्च का पोस्टकार्ड, एक भूरा लिफाफा जो शायद कोई बिल था, और एक चिट्ठी harry के नाम। harry ने चिट्ठी उठाई और उसे गौर से देखा। उसका दिल किसी बड़े रबड़ बैंड की तरह उछल रहा था। जिंदगी में किसी ने भी कभी भी उसे चिट्ठी नहीं लिखी थी। बहरहाल उसके सामने एक चिट्ठी थी और पते से यह साफ जाहिर था कि इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं थी। मिस्टर एच पॉटर, सीढ़ियों के नीचे वाली अलमारी, चार प्रिवेट ड्राइव, लिटिल विंगिंग, सरे। लिफाफे को पलटते समय उसके हाथ कांपने लगे। harry ने देखा कि लिफाफे के पीछे जामुनी मोम की, की मोहर लगी थी और एक मोनो बना था। मोनो में एक शेर, एक चील, एक बिज्जू और एक सांप थे और बीच में बड़ा सा एच लिखा हुआ था। जल्दी करो लड़के, डर्सली अंकल चीखे। harry वापस आया। वह अब भी अपनी चिट्ठी को घूर रहा था। उसने अंकल को बिल और पोस्टकार्ड दे दिए। फिर बैठकर धीरे से अपना लिफाफा खोलने लगा। डैडी, Dudley अचानक चिल्लाया, डैडी, harry के पास कुछ है। harry उस समय अपनी चिट्ठी खोलने ही वाला था, लेकिन तभी डर्सली अंकल ने उसके हाथ से चिट्ठी तेजी से छीन ली। यह मेरी चिट्ठी है, harry ने कहा और वापस छीनने की कोशिश की। तुम्हें चिट्ठी कौन लिखेगा, डर्सली अंकल ने ताना मारते हुए कहा। उन्होंने एक हाथ से चिट्ठी खोली और उस पर नजर दौड़ाई। तेजी से उनके चेहरे का रंग उड़ गया।
चिट्ठी देखकर मिस्टर डर्सली बेहद घबरा जाते हैं और अपनी पत्नी पेटूनिया को चिट्ठी दिखाते हैं। पेटूनिया आंटी भी चिट्ठी को देखकर बहुत परेशान दिखने लगती हैं। मिस्टर डर्सली हैरी और Dudley को डांट कर कमरे से बाहर भेज देते हैं। पेटूनिया आंटी कांपती हुई आवाज़ में मिस्टर डर्सली से कहती हैं कि चिट्ठी के पते से ऐसा लगता है कि उन्हें मालूम है कि हैरी कहाँ सोता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वे घर पर नज़र रख रहे हों। मिस्टर डर्सली झुंझलाते हुए बोले, कुछ भी हो सकता है। वे सोचते हैं कि वे अब क्या करें, क्या वे इस चिट्ठी का जवाब दें? कुछ क्षणों बाद मिस्टर डर्सली फैसला करते हैं कि वह इस चिट्ठी का कोई जवाब नहीं देंगे और ना ही इस बात पर ध्यान देंगे। वे याद करते हैं कि जब उन्होंने हैरी को इस घर में रखा था तो उसी दिन कसम खाई थी कि वे इस खतरनाक बेवकूफ़ी को बंद कर देंगे। अगली सुबह नाश्ते के टेबल पर सब चुप थे। हैरी बीते हुए कल के इसी समय के बारे में सोच रहा था और दुखी हो रहा था कि काश उसने हॉल में ही अपनी चिट्ठी पढ़ ली होती। डर्सली अंकल और पेटूनिया आंटी एक दूसरे की तरफ रहस्यपूर्ण ढंग से देख रहे थे। डर्सली अंकल हैरी से अच्छा व्यवहार करने की कोशिश करने लगे और जब डाक आई तो उन्होंने Dudley को डाक लेने भेजा। Dudley चिल्लाया, एक और चिट्ठी आ गई, मिस्टर एच पॉटर। दबी हुई चीख के साथ डर्सली अंकल कुर्सी से उछले और उन्होंने Dudley के हाथ से चिट्ठी छीन ली। हैरी को अभी तक अपनी चिट्ठी नहीं मिली थी। अगले दिन फिर डाक आ चुकी थी और डर्सली अंकल के पास थी। डर्सली अंकल हैरी के सामने उसकी चिट्ठियां फाड़ रहे थे। डर्सली अंकल उस दिन ऑफिस नहीं गए, वे घर पर ही रहे और उन्होंने कील ठोक कर लेटर बॉक्स को बंद कर दिया। शुक्रवार को हैरी के नाम की बारह चिट्ठियां आ गई, जिन्हें उल्लुओं के झुंड ला रहे थे। डर्सली अंकल उस दिन भी घर पर ही रहे। सारी चिट्ठियों को जलाने के बाद उन्होंने अगले और पिछले दरवाजों की सारी दरारें बंद कर दी। शनिवार को स्थिति नियंत्रण से बाहर होने लगी। उल्लुओं द्वारा हैरी के नाम की चौबीस चिट्ठियां घर के अंदर घुस आई थी। इतवार के दिन डर्सली अंकल खुश थे क्योंकि इतवार के दिन डाक नहीं आती। हैरी ने खिड़की से बाहर देखा तो बाहर उसे उल्लू ही उल्लू दिखाई दिए। वे अपनी चोंच में चिट्ठियां दबाए थे। आज कोई बेहुदा चिट्ठी नहीं आ सकती, वे बोले। जब वे बोल रहे थे तभी किचन की चिमनी से कोई चीज सरसराती हुई नीचे आई और उनके चेहरे पर चटाक से पड़ी। अगले ही पल अंगीठी से तीस या चालीस चिट्ठियां गोलियों की तरह बरसने लगी। हैरी चिट्ठी पकड़ने के लिए हवा में उछला। डर्सली अंकल ने हैरी को कमर से पकड़ा और उससे चिट्ठी छीन ली।
चिट्ठियां अब भी कमरे में तैरती हुई घुस रही थी और दीवारों और फर्श पर टकरा रही थी। डर्सली अंकल इस बात से पागल हो उठते हैं। बहुत हो गया, डर्सली अंकल चिल्लाए। पांच मिनट में तुम सब चलने के लिए तैयार हो जाओ। हम लोग यहां से दूर जा रहे हैं। सिर्फ कुछ कपड़े पैक कर लो, कोई बहस नहीं। दस मिनट बाद वे लोग कीलों से बंद दरवाजों को झटके से खींचते हुए बड़ी मुश्किल से बाहर आए। कार में बैठे और कार हाईवे पर हवा से बातें करने लगी। उनकी कार चलती रही और चलती रही, यहाँ तक कि पेटूनिया आंटी भी यह पूछने में डर रही थी कि वे कहाँ जा रहे थे। रात हो चुकी थी। आखिरकार डर्सली अंकल एक गंदे से होटल के सामने रुके जो एक बड़े शहर के बाहरी हिस्से में था। Dudley और Harry एक कमरे में सोए। अगले दिन उन्होंने नाश्ता खत्म ही किया था कि तभी होटल की मालकिन उनकी टेबल के पास आई। माफ़ कीजिए, परंतु क्या आप में से किसी का नाम मिस्टर एच पॉटर है? मेरे पास रिसेप्शन में इस तरह की लगभग सौ चिट्ठियां रखी हैं। उसने एक चिट्ठी दिखाई ताकि वे हरी शाही में लिखा पता पढ़ सकें। मिस्टर एच पॉटर, कमरा नंबर सत्रह, रेलव्यू होटल, कुकवर्थ। Harry ने चिट्ठी झपटना चाही, परंतु डर्सली अंकल ने उसके बढ़े हुए हाथ को हटाकर एक तरफ कर दिया। मैं उन्हें ले लेता हूं, डर्सली अंकल बोले और जल्दी से खड़े होकर उसके पीछे पीछे डाइनिंग रूम से बाहर चले गए। पेटूनिया आंटी ने वापस घर चलने को कहा, पर डर्सली अंकल कुछ नहीं सुनना चाहते थे। डर्सली अंकल एक बंदूक भी खरीद लाए थे। बिल्कुल सही जगह मिल गई है, डर्सली अंकल समुद्र के काफी भीतर एक बड़ी चट्टान की तरफ इशारा कर रहे थे। चट्टान के ऊपर एक झोपड़ी बनी थी। खाने पीने का सामान मैंने ले लिया है, डर्सली अंकल बोले। वे सब लोग नाव से उस झोपड़ी में जा रहे थे जो डर्सली अंकल ने किराए पर ली थी। झोपड़ी की हालत बहुत भयानक थी। झोपड़ी में सिर्फ दो कमरे थे और मोटी मोटी दरारों से हवा सीटी बजाती हुई आ रही थी। उन्होंने अंगीठी में आग जलाने की कोशिश की। मिस्टर डर्सली अच्छे मूड में थे। जाहिर था वे सोच रहे थे कि इस झोपड़ी में उन तक चिट्ठियां पहुंचाने कोई नहीं आ सकता। Harry को भी यही लग रहा था। Harry को याद आया कि आज रात वह ग्यारह साल का हो जाएगा, यानी कि कल उसका जन्मदिन है। जब रात हुई तो तूफान आने लगा और उनके चारों तरफ गरजने लगा। ऊंची लहरों की बौछारें झोपड़ी की दीवारों पर टकराने लगी और तूफानी हवा गंदी खिड़कियों को हिलाने लगा।
जब रात गहराने लगी तो तूफान और भी भयानक होता चला गया। Harry सो नहीं सका। वह कांपता रहा, करवटें बदलता रहा और कोशिश करता रहा कि उसे थोड़ा आराम मिल जाए। Dudley के खराटे तूफान की आवाज़ में दब गए जो आधी रात के करीब शुरू हुआ। Dudley की घड़ी उसकी मोटी कलाई पर सोफे से नीचे लटकी हुई थी और Harry को उसके चमकते डायल से यह दिख रहा था कि दस मिनट बाद वह ग्यारह साल का हो जाएगा। वह लेटा रहा और देखता रहा कि उसकी बर्थडे टिक टिक करके करीब आ रहा है। वह सोच रहा था कि क्या डर्सली परिवार को उसका बर्थडे याद रहेगा और यह भी कि चिट्ठियां लिखने वाला इस समय कहाँ होगा। तो दोस्तों, ये था Harry Potter और Philosopher's stone का Chapter 3 का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। अगर आपको ये पसंद आया है और और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.